तो चलिए स्टूडेंट, एक लेटेस्ट जॉब हमारे पास आई है जो कि सभी बच्चों के लिए है, जो भी O लेवल से संबंधित हैं या A लेवल से संबंधित हैं, या इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई 1 ईयर का कंप्यूटर सर्टिफिकेट है तो आप इस जॉब को प्रेफर कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, इस वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और कोई डाउट हो नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हैं। ठीक है, तो चैनल पर नया तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपको इसी प्रकार की हेल्पफुल वीडियो और आपकी जो क्लासेस हैं वो आज से स्टार्ट कर दी जा रही हैं, तो उसको भी आप ज्वाइन करें, जो कि आपके जनवरी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी आपके MCQ और प्रैक्टिकल की क्लासेस। ठीक है, और नोट्स जिन्होंने परचेज़ नहीं की हैं वो परचेज़ कर लें और अभी से अपनी जो तैयारी है प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। MCQs यहाँ पे सब लगे हुए हैं O लेवल और A लेवल के, और टाइमिंग आपके पास जो अब बची है यहाँ से टोटल 30 डेज़ इधर हैं और इधर 14 डेज़, यानी कि करीबन 45 डेज़ आपके पास रिमेनिंग है, तो आराम से तैयारी आप कर सकते हैं। तो ये है हमारे पास वैकेंसी MP राज्य सरकारी बैंक में। ठीक है, और एडवर्टाइजमेंट ऑफ रिक्वायरमेंट 896 इसमें पोस्ट हैं, जो कि किस प्रकार की हैं, banking assistant, clerk, computer operator. ठीक है, इस प्रकार की वैकेंसी है। और उसके बाद 1358 यहाँ पर जो पोस्ट हैं वो सोसाइटी मैनेजर, और 35 जो है आपके district central cooperative bank Madhya Pradesh में आपकी ये टोटल वैकेंसी है। तो टोटल जो वैकेंसी है वो आपकी हम यहाँ पे कह सकते हैं 2254 पोस्ट यहाँ पे आपके लिए आई हैं। कितनी? 2254, यानी 2254 टोटल पोस्ट हैं इतनी। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा संख्या है, आराम से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। पूरा डिटेल में आपको बताते हैं। तो ये है आपका, देखिए एपेक्स बैंक्स इनवाइट कर रही है आपकी, और ये दोनों पोस्टों को मिला के आपकी हो जाती है 2254। ठीक है, डेट इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो देख लेते हैं। यहाँ पे डेट है जो ओपनिंग है वो 26 आपकी 11, ठीक है, और लास्ट है 25/12, यानी कि 1 मंथ पूरा आपको मिल रहा है। और अमाउंट ऑफ फीस इसमें है 500 रुपीज़ है, जिसके जनरल OBC और EWS की, और 250 है आपकी ST या फिजिकल हैंडीकैप, 18% GST इसमें इंक्लूड है। ठीक है, फीस जो अगर आप सबमिट कर देंगे तो वो नॉन रिफंडेबल होगी। और date of downloading call letter आपका एग्जामिनेशन का आएगा around 7 day before examination date. ठीक है, डेट ऑफ ऑनलाइन एग्जाम अभी मेंशन नहीं की गई है कब होगा आपका ऑनलाइन। ठीक है, date of declaration of result जो आपका around 10 days after the conduct of online examination, online examination के 10 दिन के बाद जो आपका रिजल्ट भी यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया जाएगा। सारा चीज़ यहाँ पे मेंशन है। ठीक है, और नीचे आते हैं, तो ये है टोटल पोस्टें यहाँ पे दी गई हैं। क्लर्क कंप्यूटर ऑपरेटर की नंबर ऑफ पोस्ट है 503, उसके बाद है संविदा 117 और सोसाइटी मैनेजर 169। और यहाँ पे दिया है फीमेल मेल जो है अलग अलग कैटेगरी अनुसार वो सारा दिया गया है, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। नीचे आते हैं, इसमें जो नोट में अगर आप देखेंगे यहाँ से स्टार्ट है, तो इसमें लिखा गया है SC और ST और OBC के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए जो भी एलिजिबिलिटी होगी अगेंस्ट आएगी आपकी पोस्ट के अनुसार, but will not be eligible to get benefit, ठीक है। इसमें कोई भी फीस में आपका बेनिफिट नहीं मिलेगा, फीस आपको पे करनी ही पड़ेगी, ठीक है। ये नहीं कि आपका 0 रुपये फीस में अप्लाई कर देंगे, यहाँ पे दिया गया है। और दिखा देते हैं आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। हाँ, क्वालिफिकेशन देख लीजिए। पहला तो हमारे पास है वो है क्लर्क कंप्यूटर ऑपरेटर और संविदा की, जिसमें ग्रेजुएशन फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या कहीं से भी हो, हिंदी इंग्लिश का नॉलेज हो, टाइपिंग का यहाँ पे लिखा गया है। और यहाँ पे 1 year computer diploma course from any institute से होना चाहिए, यानी कि डिप्लोमा फ्रॉम हो सकता है आपका यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज बाय UGC के अंतर्गत हो, या फिर diploma from any open university, यानी कि जैसे कि आपका इग्नू वगैरह होगा या अदर कहीं से, या फिर equivalent of diploma examination of DOEACC। तो डोएक का यहाँ पे देखिए नाम आ गया है, तो 1 ईयर का कोई भी डोएक का सर्टिफिकेट है यहाँ पे लग जाएगा, जैसे कि आपका O लेवल, आपका A लेवल, ठीक है, या उसके अलावा भी आप लगा सकते हैं। मिनिमम 1 ईयर का होना चाहिए उसकी, या फिर मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट का कोर्स हो पॉलिटेक्निक का, वो भी लगा सकते हैं, या 1 ईयर सर्टिफिकेट ITI Copa के जो स्टूडेंट हैं वो भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, या फिर डिप्लोमा सर्टिफिकेट हो, यानी कि AGDCA हो गया आपका, PGDCA हो गया, वो लोग भी इसको अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि सभी के लिए ऑलराउंडर है एक 1 ईयर का। बस संस्थान देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है UGC से होना चाहिए, या फिर ओपन यूनिवर्सिटी UGC से अप्रूव्ड होनी चाहिए, या फिर डोएक नाइलेट से आपके पास हो तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर ITI Copa का NCVT या SCVT प्रमाण पत्र भी होगा तो आप इसको अप्लाई कर पाएंगे, ये वाली पोस्ट, ठीक है, सिंपल सा है। उसके बाद है यहाँ पे सोसाइटी मैनेजर, इसमें आपका जो मांगा गया है इसमें थोड़ा सा आपका एडवांस है, तो ये आपका देख लीजिएगा। और 1 ईयर का डिप्लोमा इसमें भी है, ठीक है, सेम जो आपका है बी भी इसमें होना चाहिए आपका। और यहाँ पे देखिए फॉर कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए जो उसमें मांगा गया है वो एज लिमिट है 18 to 15, ठीक है, ये है इसका। और एक छूट जो दी गई है फीमेल कैंडिडेट की 5 ईयर है और SC ST की 5 ईयर, वही जो आपका चलता है सेम। और मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें सिलेबस वगैरह क्या है। बाकी ये फ़ोटो वगैरह है, फॉर्म को तो आपका जो अप्लाई होगा वो IBPS के साइट से ही अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये है इसका देखिए पूरा सिलेबस, यहाँ से आपको दिखा देते हैं।
तो पहला आपका है इसमें रीजनिंग, 40 क्वेश्चंस होंगे आपके, 25 मिनट में करने हैं आपको। उसके बाद देखिए कंप्यूटर के यहाँ पे 40 क्वेश्चन, तो एक ही आपका बन जाता है यहाँ पे प्लस पॉइंट, ठीक है। 40 क्वेश्चन तो आप इसमें सही कर ही सकते हैं। उसके बाद जनरल अवेयरनेस है, इंग्लिश और न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, टोटल 200 क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, यहाँ पे लिखा गया है, और 200 मार्क के हैं और टोटल 120 मिनट आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये है इसका सिलेबस। सिलेबस में क्वेश्चन और निगेटिव मार्किंग है 0.25, तो इसको भी देख लीजिएगा। हाँ, ये शायद आपके जो है सेंटर दिए गए हैं। सेंटर ये है भोपाल, इंदौर, सतना, जबलपुर और उज्जैन, ठीक है, ये आपके हैं इसमें सेंटर्स, ठीक है। इतना ही है इसमें और कुछ नहीं है खास फिलहाल। ये सेंटर्स के नाम भी इसमें देखिए दिए गए, कहाँ कहाँ पे पढ़ेंगे, तो इसे भी आप देख सकते हैं। अप्लाई करने का लिंक है, यहाँ से आपको अप्लाई करना है। ये डेट है इसकी, क्लिक here to new वाले पे आपको क्लिक करके ये फॉर्म ईजिली आपको फिलअप करना है, ठीक है। लोगो देख लीजिएगा, ये वाला आपका लगा होना चाहिए तो ये आपका सही है। इसका लिंक जो है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इसको आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्यूटर ऑपरेटर वाली जो है इसमें पोस्ट, वो आपको करनी है अप्लाई, ठीक है। ये है जिसमें कि 503 करीबन इसमें पोस्ट है, जिसमें कि आपका ग्रेजुएशन प्लस 1 ईयर का कंप्यूटर सर्टिफिकेट, O level या ए लेवल, ITI, COPA या ADCA, PDCA कुछ भी हो आपके लिए एलिजिबल होगा, ठीक है। तो इसको ज़रूर सभी लोग अप्लाई करें।